नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जिन लोगों का भी HDFC Securities के साथ में Demat और trading account है उनके लिए ये वीडियो इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपना HDFC के साथ में अगर आपका Demat और trading account है तो उसको आप किस तरीके से क्लोज़ कर सकते हैं online घर बैठे ही, आपको बैंक जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कर लीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जिन भी लोगों का HDFC Securities के साथ में Demat account है वो लोग ध्यान से सुनिएगा और पूरा वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि कुछ बातें मैं आपको जो बताने वाला हूँ वो हो सकता है आपको नॉर्मल सुनने में न मिले। तो सबसे पहली और इम्पोर्टेंट बात यह है कि जो मेथड मैं आपको बताने जा रहा हूँ उससे उन्हीं लोगों का Demat और trading account बंद हो पाएगा जिनका HDFC में Demat और trading account है, लेकिन जिनका CDSL के साथ में account ओपन है। अगर आपने NSDL के साथ में account ओपन करवाया है HDFC Securities के साथ में, तब एक अलग प्रोसेस होगा, और क्या प्रोसेस होगा वो जब मैं कभी करूँगा अपना वाला account बंद तब मैं आपको बताऊँगा। तो आज का जो प्रोसेस है वो CDSL के साथ में अगर HDFC Securities में आपका Demat और trading account है तब आप ये वीडियो देखिएगा। तो चलिए गूगल में हमको सर्च करना है HDFC security और इसको सर्च कर लीजिए। हो सकता है कि थोड़ा टाइम लगे वेबसाइट वगैरह को ओपन होने में, तो घबराना नहीं है। आपको नीचे आ जाना है और नीचे आने के बाद में जो ये वाली वेबसाइट लिखी हुई है H D F C S E C dot com, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पर ये जो ब्लू कलर से दिख रहा है, चलिए इस पे को हम क्लिक करते हैं। और कुछ दिनों पहले मैं कुछ वीडियोस देख रहा था, जो प्रोसेस वहाँ पे बताया गया है अब वो ऑप्शन यहाँ पर हट चुका है। अब वो ऑप्शन कहाँ पर आपको मिलेगा ये भी आपको मालूम चल जाएगा। अब आपके सामने जैसे कि मैं लाइव कर रहा हूँ तो देख रहे होंगे कि ये वेबसाइट ओपन होने में टाइम लग रहा है, तो आपको वेट करना है, ऐसा नहीं कि क्लोज़ कर देना है, बार बार रिफ्रेश करते रहना है। आप इसको वेट करिएगा। मैं इसको यहाँ पे पॉज कर देता हूँ और इसको ओपन होने के बाद में फिर से आता हूँ आपके सामने। तो दोस्तों, ये पेज ओपन हो गया है और इस पेज को ओपन होने में पूरा एक मिनट से ज़्यादा का समय लगा हुआ है कि आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि करीब दस छत्तीस हो गया है। ठीक है, तो अब आपको नीचे की ओर आना है। चलिए इसको हम सरकाते हैं नीचे की ओर धीरे धीरे, एकदम आराम से देखिएगा, बिल्कुल भी जल्दीबाजी नहीं करना है। ठीक, अब यहाँ पर आपको आ जाना है किस जगह पर, इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन पर। ये वाला आप देख रहे होंगे, ये जो मैंने राउंड सर्कल किया है, इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर चलिए हम क्लिक करते हैं। हो सकता है यहाँ पे भी हमें टाइम लगे, लेकिन चलिए यहाँ पे ओपन हो गया है। जैसे ही आपने इसके ऊपर क्लिक किया है तो आपके सामने नीचे कुछ इस तरीके से इंफॉर्मेशंस आ गए हैं। अब आपको कहाँ पर जाना है, अब आपको यहाँ पर सर्च करना है फॉर्म्स, ये वाला। देखिए मैं यहाँ पर कलर चेंज कर लेता हूँ जिससे कि इजी हो आपको थोड़ा देखने में। ये देख रहे हैं, ये फॉर्म्स वाला, इसके ऊपर हमको क्लिक कर देना है। चलिए हम यहाँ पर कर देते हैं क्लिक।
अब देखते हैं कितनी देर में ओपन होता है। और चलिए, मुझे लग रहा है पॉज ही करना पड़ेगा, पॉज कर देते। तो दोस्तों अगला पेज भी हमारे सामने ओपन हो गया है और इस पेज को खुलने में पूरा पूरा दो मिनट का समय लगा है। तो आप यहाँ पर देख रहे होंगे online फॉर्म्स का ऑप्शन हमें यहाँ पर दिख रहा है। जब सरकाते हुए हम नीचे की ओर आएंगे तो पहले यहाँ पर एक ऑप्शन हमको मिलता था, करीब इस जगह पर ये आता था ई क्लोज़र करके, और वहाँ पर जब आप क्लिक करते थे तो वहाँ पर ये शो करता था कि वो आपका trading account क्लोज़ करेगा। हालांकि उस ऑप्शन का चूज़ करते हुए आप अपना जो ये बंद करते थे तो वो आपका trading और Demat account दोनों बंद हो जाता था, लेकिन अभी आपको वहाँ पर ये ऑप्शन नज़र नहीं आ रहा है। तब आपको और थोड़ा सा नीचे की ओर आना है और नीचे की ओर यहाँ पर आप देखिए लिखा है for online closure to zero holding demat accounts please log in in to. तो इस बात का आप ध्यान में रखिएगा कि ज़ीरो होल्डिंग Demat account के लिए ये बता रहा है। अगर किसी भी तरीके का ऋणात्मक धनात्मक पैसा होगा आपके Demat में या शेयर्स होंगे तब आप online अपना account क्लोज़ नहीं कर पाएंगे। आपको पहले शेयर्स को, जो भी होल्डिंग्स हैं, जो भी सिक्योरिटीज़ हैं, पहले उन्हें किसी अदर Demat में ट्रांसफ़र करना होगा या फिर आपको उनको सेल करके स्क्वायर ऑफ करके सारा जो भी पैसा वगैरह उसको निकाल के पूरे तरीके से ज़ीरो कर देना होगा। ठीक है। और यहाँ पर जो मैं आपको बता रहा हूँ वो CDSL का प्रोसेस है। मेरे पास में जो HDFC में account ओपन है, HDFC वालों ने इस account को NSDL के साथ में भी ओपन कर दिया है और वहाँ पे trading account हमें नहीं मिला है और हमारा account ओपन कर दिया है CDSL के साथ में। तो इस प्रोसेस के द्वारा हम CDSL का account हम अपना बंद करेंगे। दरअसल जो एम्प्लॉय थे उनको भी मैंने बोला कि भाई मेरा account बंद कर दो, उन्होंने प्रोसेस भी किया, लेकिन जब उनसे मैंने पूछा कि क्या हुआ, बंद हुआ कि नहीं, तो वो खुद नहीं बता पा रहे हैं कि क्या हो रहा है, उनको समझ ही में नहीं आ रहा है। कह रहे हैं कि सर मैंने online रिक्वेस्ट डाल दी है सब कुछ, लेकिन मैं मतलब क्या हुआ मुझे खुद नहीं पता। तो चलिए वो एक अलग मैटर है। तो अब आपको जो नीचे वाला यहाँ पर लिखा हुआ है ये एक वेबसाइट का लिंक है टाइप से, और यहाँ पे देख रहे हो छोटा सा लॉगिन लिखा हुआ है, तो इसके ऊपर आपको कहीं पे भी यहाँ पर क्लिक कर लेना है। ठीक, चलिए इसके ऊपर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद एक नया पेज ओपन हो गया है और यहाँ पर आपको डाल देना है अपना लॉगिन आईडी जो कि HDFC Securities की होगी। वहाँ पर पासवर्ड डाल देना है। पासवर्ड अगर आप भूल गए हों तो मैंने एक पहले वीडियो बना रखा है कि किस तरीके से आप नया पासवर्ड बना सकते हैं या account आपका लॉक हो गया है तो उस पर भी मैंने वीडियो बना रखा है किस तरीके से आप अपना account अनलॉक कर सकते हैं, तो वो आप करके नया पासवर्ड बना लीजिएगा। उसके बाद में आपको डाल देना है DOB और उसके बाद में करना है कंटिन्यू। चलिए इसको हम डालते हैं।
तो दोस्तों अब आपके सामने हम करने वाले हैं लॉगिन। सारी डिटेल्स डालने के बाद में हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। चलिए इसके ऊपर हमने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद में अब यहाँ पर आ रहा है ई साइन का ऑप्शन। ई साइन यानी कि जहाँ पर आपको अपना आधार के द्वारा ई साइन करना पड़ता है। आधार नंबर यहाँ पर आपसे पूछेगा, डालने के लिए बोलेगा, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पर I agree पे आप टिक रहने दीजिएगा, नहीं रहने देंगे तो ये ई साइन ब्लू कलर से नहीं रह जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर टिक रहने दीजिएगा। ई साइन नाउ पे आपको करना है क्लिक। चलिए इसके ऊपर हमने क्लिक कर दिया। अब आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको कर देना है प्रोसीड टू ई साइन, ठीक है। चलिए इसके ऊपर हम क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे एक फॉर्म जो आपके सामने यहाँ पे दिख रहा है, ये एक तरीके का प्री फिल्ड फॉर्म है। यहाँ पर डेट लिखी हुई है, यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर लिखा हुआ है, ये क्लोज़र इनिशिएटेड बाय देखिए बीओ लिखा हुआ ऑटोमेटिक ये टिक है। यहाँ पर आपकी डीपी आईडी लिखी है, यहाँ पर क्लाइंट आईडी लिखी हुई है, यहाँ पर नेम मिल जाएगा आपको और यहाँ पर पूरा एड्रेस आपको अपना मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे भी डीपी आईडी मिल जा रही है, यहाँ पे भी क्लाइंट आईडी यहाँ पर लिखी हुई है। कहने का मतलब है कि एक प्री फिल्ड फॉर्म यहाँ पर आपके सामने आ गया है, ठीक। अब यहाँ पर साइन नाउ पे आपको क्लिक करना है। जैसे हमने क्लिक किया, हमें ये पेज ले गया अगले पेज पे, एनएसडीएल की वेबसाइट पे ले गया है और हमें यहाँ पर करना ई साइन। तो सबसे पहले क्या कर लेना है आपको, ये जो बॉक्स बना है इसको चूज़ कर लेना है, इसको टिक कर लगा लीजिए और यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डाल देना है। तो चलिए हम अब आधार नंबर डालते हैं। दोस्तों यहाँ पर आधार नंबर हमने डाल दिया है। अब हम सिंपली सेंड ओटीपी पे करने वाले हैं क्लिक। जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे, एक ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पर भेजा जाएगा और ये मोबाइल नंबर वो होगा जिस पर आपका आधार लिंक होगा। आधार से लिंक मोबाइल नंबर पर ही ये ओटीपी जाएगा। तो आपको सिंपली यहाँ पर डाल देना है ओटीपी। हम वेट कर रहे हैं ओटीपी का और हमारे पास ओटीपी आ चुका है। हम यहाँ पर चलिए ओटीपी भर देते हैं। दोस्तों ओटीपी डालने के बाद में आपको वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक कर देना है। चलिए इसके ऊपर हम क्लिक करते हैं। सक्सेसफुल ओटीपी वेरीफाइड हो गया है। अब देखते हैं ये हमें कहाँ पे ले जाता है। अब लिख के आ गया e sign done successfully, your application has been submitted for verification, use your user name as password to open the sign form. अब यहाँ पर जो साइन फॉर्म है इसको ओपन आप कर सकते हैं। तो चलिए हम आपको ये भी ओपन करके दिखा देते हैं।
और इसके लिए पीडीएफ कह रहा है, पीडीएफ से हम ओपन करते हैं। यहाँ पर ये पासवर्ड डालने के लिए बोल रहे हैं। तो दोस्तों जो पासवर्ड यहाँ पे डालना था पीडीएफ को ओपन करने के लिए, वो आपको अपनी जो यूज़र आईडी है उसको आपको डालना होगा। जैसे ही डालेंगे तो आपके सामने जो पीडीएफ का जो फॉर्म है जो कि सबमिट हुआ है वो आपके सामने पूरा इस तरीके से डाउनलोड होकर के आ जाएगा। आप देख पाएंगे ऊपर से नीचे तक आप इसको सरकाते हुए देख सकते हैं। दोस्तों एक बार हम लोग रीचेक कर लेते हैं कि सारी प्रोसेस करने के बाद में अगर हम दोबारा फिर से ये प्रोसेस करते हैं, यानी कि अपना लॉगिन आईडी, पासवर्ड और डीओबी डालते हैं, तो अब क्या बताता है। तो चलिए एक बार फिर से डालते हैं। तो दोस्तों अब दोबारा हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं कंटिन्यू और देखते हैं कि अब क्या लिख करके आता है। तो अब आप यहाँ पर देख रहे होंगे अलर्ट आ गया है और यहाँ पे लिख के आ रहा है your request for account closure is already submitted, यानी कि आपका फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है आपके Demat और trading account के क्लोज होने के लिए। तो ये एक प्रोसेस है जिसके द्वारा आप अपना hdfc का Demat और trading account online बंद कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। जैसा अब मेरे पास में मेल आएगा या कोई अपडेट आएगा account क्लोज़र के संबंध में, उसके बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में अपडेट करूंगा। जैसा भी होगा, अगर क्लोज़ होगा उसके बारे में भी बताऊंगा, क्लोज़ नहीं हो पाएगा तो उसके बारे में भी आपको बताऊंगा। जब तक अगला वीडियो मेरा आता है तब तक अगर आप भी बंद करना चाहते हैं तो आप भी इस प्रोसेस में आ जाइए और इसको अपना करके देखिए कि account आपका क्लोज़ हो पाता है कि नहीं। तो अब एन एस डी एल के साथ में जिनका HDFC Securities के साथ में account है, HDFC Securities ने जिनका एन एस डी एल के साथ में account ओपन किया है, तो वहाँ अलग प्रोसेस है, वहाँ आपको बैंक जाना पड़ेगा, ठीक है। तो वो किस तरीके से होगा उसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। तो दोस्तों अगर आपको भी HDFC Securities का Demat और trading account नहीं चाहिए और आप ए एम सी चार्जेस से बचना चाहते हैं या ए एम सी चार्जेस नहीं पे करना चाहते हैं, तो आपको भी अपना Demat और trading account क्लोज़ कर देना चाहिए। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।